Hey friends, welcome to Devbhoomi Career Point. कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing well. तो देखिए, आपके लिए सामान्य हिंदी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक मैं लेकर आया हूँ, संचार के माध्यम। आपका सिलेबस में दिया हुआ है, UKSSSC ने जो ऑफिशियल सिलेबस दिया था, जिसमें आपका जनरल पेपर में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। और आपने देखा होगा लास्ट जो एग्जाम हुआ था हाई कोर्ट क्लर्क वाला एक दिसंबर का, वहाँ पे एक क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से पूछा गया था, ठीक है, जिसमें ये पूछा गया था कि एंकर बाइट क्या होता है, ठीक है, एंकर बाइट पूछा गया था ना उसमें। तो ऐसे ही महत्वपूर्ण टर्मों को आज आप समझेंगे इस टॉपिक के अंतर्गत। काफ़ी महत्वपूर्ण एक टॉपिक है दोस्तों, तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है इसको, ठीक है। तो सबसे पहले इस टर्म को समझिए आप, जनसंचार, इसका मतलब क्या होता है। जनसंचार मतलब होता है दोस्तों Mass communication, ठीक है। ये संचार के अंतर्गत ही रखा जाता है इसको, संचार यानी कि कम्युनिकेशन के अंतर्गत। और प्राचीन, देखिए जनसंचार को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो हो गया प्राचीन जनसंचार के माध्यम और दूसरा आधुनिक जनसंचार के माध्यम, ठीक है। तो दोनों पॉइंट में थोड़ा डिफरेंस है। आधुनिक में आज की जो सभी चीज़ें हैं वो आ गई दोस्तों, ठीक है। आधुनिक में हमारी जैसे प्रिंट मीडिया हो गई, उसके बाद हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और साथ ही सोशल मीडिया। और प्राचीन जनसंचार कैसे होता था, इसके लिए देखिए टेक्नोलॉजी थी नहीं उस समय, तो प्राचीन जनसंचार में आप रख सकते हैं उस समय जैसे नुक्कड़ नाटक होते थे, ठीक है, नुक्कड़ नाटकों के जरिए लोगों को संदेश दिया जाता था। उसके साथ साथ नाटक होते थे, ठीक है, मंच वगैरह रंगमंच के कार्यक्रम होते थे। तो ये सभी प्राचीन जनसंचार के माध्यम थे। आप सिंपली इस वर्ड पे आते हैं Mass communication, यानी कि जनसंचार है क्या। तो जनसंचार का मतलब है दोस्तों, या जनसंचार का तात्पर्य उन सभी साधनों के अध्ययन व विश्लेषण से है जो एक साथ बहुत बड़ी जनसंख्या के साथ संचार संबंधी संबंध स्थापित करने में सहायक होते हैं, ठीक है। सिंपल लैंग्वेज में मैं बोलूं, जनसंचार का मतलब साधनों के माध्यम से जनता के साथ संबंध स्थापित करना है, ठीक है। जैसे आज जनसंचार के लिए हम बहुत से माध्यमों का उपयोग करते हैं, जैसे समाचार पत्र है, पत्रिकाएं हैं, रेडियो, दूरदर्शन, चलचित्र, इंटरनेट आदि, ये सभी आधुनिक जनसंचार के माध्यम हैं। तो चलिए आप टॉपिक को देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे जो आधुनिक जनसंचार के माध्यम है दोस्तों, इनको हम तीन भागों में बांटते हैं। इससे पहले महत्वपूर्ण एक पॉइंट पर आते हैं। देखिए, जनसंचार माध्यम में संचार शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के चर धातु से हुई है, ठीक है, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो जनसंचार में जो संचार शब्द है इसकी उत्पत्ति चर धातु से हुई है। ये चर धातु यानी जिसका मतलब होता है चलना, चर धातु का मतलब होता है चलना, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट हो गया आपका। और बात की जाए अब जनसंचार के आधुनिक माध्यम, तो इसके आज देखा जाए तो आधुनिक माध्यमों को हम तीन भागों में वर्गीकृत करते हैं। पहला है देखिए प्रिंट मीडिया, जिसको हम मुद्रित माध्यम कहते हैं। प्रिंट में जो आता है यानी कि जैसे हमारा अखबार हो गया, उसके साथ साथ हमारी जो पत्रिकाएँ निकलती हैं, ये सभी प्रिंट मीडिया के ही एग्जाम्पल हो गए। इसके बाद नेक्स्ट देखिए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंतर्गत आ जाता है दोस्तों रेडियो, टीवी, सिनेमा, ठीक है, इंटरनेट आदि। और इसके बाद आ जाती है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया भी इंटरनेट का ही एक भाग है देखा जाए तो, ठीक है। लेकिन सोशल मीडिया पे हम यहाँ पे पत्रकारिता या बोल सकते हैं, आ, उसके साथ साथ जो हमारा कम्युनिकेशन सिस्टम है वो अलग तरीके से होता है। इसलिए जनसंचार के आधुनिक माध्यमों को हम तीन भागों में वर्गीकृत करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन अगर बनता है आपका एग्जाम में, जनसंचार के आधुनिक माध्यमों को कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो आपका आंसर होना चाहिए तीन भागों में, print media, electronic media and social media. तो आप थोड़ा थोड़ा देखेंगे संक्षिप्त में इन सभी के बारे में और समझेंगे, और आपको काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट आप मिलने वाले हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला जो माध्यम है जनसंचार का आधुनिक, वो है प्रिंट मीडिया। प्रिंट मीडिया का मतलब आपको पता ही चल गया दोस्तों, ठीक है, मुद्रित होना या जो लेख वगैरह छपते हैं। तो इसके एग्जाम्पल है समाचार पत्र, पत्रिकाएं, पंपलेट आदि, ठीक है। तो आपने देखा होगा समाचार पत्र रोज आता है, ये प्रिंट मीडिया का एक सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण है। इसके साथ जो पत्रिकाएं निकलती हैं, साप्ताहिक, मासिक, त्रैमासिक या वार्षिक, पंपलेट जो आप देखते हैं जिनमें कुछ ना कुछ संदेश होता है, तो ये सभी प्रिंट मीडिया के उदाहरण है, ठीक है। अब प्रिंट मीडिया से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स को देखते हैं। देखिए, प्रिंट मीडिया यानी कि मुद्रण जो मीडिया है दोस्तों, या मुद्रण माध्यम है, इसका सबसे पहले प्रयोग हुआ था चीन में, ठीक है। किस देश में जो प्रिंट मीडिया है सबसे पहले शुरू हुई थी, अगर आप क्वेश्चन आता है, या मुद्रण कला का विकास कहाँ पे हुआ था, तो ये सबसे पहले चाइना में हुआ था। इसके बाद देखिए, दुनिया की जो पहली प्रिंटिंग प्रेस बनाई थी वो गुटेनबर्ग नाम के एक व्यक्ति ने बनाई थी, ठीक है, जो कि जर्मनी का था। अगर बात करी जाए विश्व का पहला दैनिक समाचार पत्र, तो विश्व का पहला दैनिक समाचार पत्र था दोस्तों मॉर्निंग पोस्ट, जो कि इंग्लैंड में निकला था सत्रह सौ बहत्तर में, ठीक है। इससे पूर्व देखिए चाइना में अखबार छप चुका था, चाइना में भी अखबार निकलता था, साप्ताहिक था, और इसके बाद नीदरलैंड में भी अखबार निकलता था, वो साप्ताहिक था, ठीक है। ध्यान रखिए, चाइना वाला जो अखबार था उसका कहीं पे भी पुष्टि नहीं मिलती, प्रमाण नहीं मिलती, इसलिए जो नीदरलैंड में पहला अखबार आया था उसी को माना जाता है। लेकिन डेली की बात हो रही है यहाँ पे, जो दैनिक था, दैनिक अखबार की बात जब आती है तो विश्व का जो पहला दैनिक समाचार पत्र था वो मॉर्निंग पोस्ट को ही माना जाता है, जो कि सत्रह सौ बहत्तर में या इंग्लैंड में पब्लिश हुआ था, ठीक है। अब बात करें जो समाचार होते हैं इसमें, जो हमारे प्रिंट मीडिया में समाचार होते हैं दोस्तों, इनको दो श्रेणी में रखा जाता है, ठीक है, खबरों को दो श्रेणी में। एक होती है हार्ड न्यूज और दूसरी होती है सॉफ्ट न्यूज, ठीक है। हार्ड न्यूज़ किसको कहते हैं, तो प्रतिदिन प्रकाशित होने वाली खबरों को हार्ड न्यूज़ कहा जाता है। देखिए ऐसे ही पॉइंट बनेंगे UKSSSC में आपके, ठीक है। देखिए जनसंचार में प्रतिदिन प्रकाशित होने वाली खबरों को क्या कहा जाता है, तो जो डेली प्रकाशित होती है खबरें वो कहलाती है हार्ड न्यूज़, ठीक है। और विशेष खबरें जो साप्ताहिक या मासिक प्रकाशित होती हैं, ठीक है, कोई जैसे सीरीज ही चलती है अखबार में, आपने देखा होगा कोना करके आ जाता है, कभी बॉलीवुड कोना आता है, कभी किसी स्पेशल पर्सन का इंटरव्यू आता है। तो विशेष खबरें जो साप्ताहिक होती हैं, या तो सप्ताह में एक बार आती है या मासिक एक बार आती है, तो इस तरह की न्यूज़ को बोला जाता है सॉफ्ट न्यूज़, ठीक है। तो अब आप समझ पाएंगे हार्ड न्यूज़ जो डेली आती है और सॉफ्ट न्यूज़ जो विशेष होती है, स्पेशल होती है और जो वीकली या मंथली आती है, ठीक है। अब भारत में देखिए जो प्रिंट मीडिया बोल सकते हैं या मुद्रण कला बोल सकते हैं, इसका क्या विकास रहा इसके बारे में थोड़ा यहाँ पे जानकारी है। तो भारत का जो पहला छापखाना था यानी कि प्रिंटिंग प्रेस थी दोस्तों, वो पंद्रह सौ छप्पन में गोवा में ईसाई लोगों ने लगाई थी, ठीक है, क्योंकि वो ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए वहाँ पे पुस्तकें छपाना चाहते थे, इसलिए पंद्रह सौ छप्पन में भारत में पहला प्रिंटिंग प्रेस लगा था। भारत का जो पहला समाचार पत्र था दोस्तों वो बंगाल गजट था, जो कि सत्रह सौ अस्सी में आया, सेवनटीन एटी में आया बंगाल गजट, और जिसके संपादक थे जेम्स ऑगस्ट हिक्की, ठीक है, महत्वपूर्ण पॉइंट हो गया। इसके बाद बात करते हैं जो भारत का पहला साप्ताहिक पत्र निकला वो था उदंत मार्तंड, ठीक है, ध्यान रखेंगे उदंत मार्तंड, जो कि 1826 में पब्लिश हुआ और जिसके संपादक थे पंडित जुगल किशोर शुक्ल जी। इसके बाद करते हैं भारत का जो पहला दैनिक हिंदी दैनिक था, ठीक है, यहाँ पे तो ये साप्ताहिक था, उदंत जो मार्तंड था ये साप्ताहिक था, वीकली एक बार आता होगा। अब लेकिन बात की जाए जो डेली आया, जो पहला पत्र था या दैनिक पत्र था भारत का, वो था समाचार सुधा वर्षण, ठीक है, ध्यान रखेंगे कौन सा था, समाचार सुधा वर्षण, और जिसका प्रकाशन हुआ था अठारह सौ चौवन में और संपादक थे श्याम सुंदर सेन, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हो गए प्रिंट मीडिया से संबंधित भारत में। अब इसके बाद देखिए जो संचार का आज आधुनिक संचार का दूसरा माध्यम है दोस्तों, वह है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आप समझ ही गए होंगे, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम है जिसके अंतर्गत रखा जाता है रेडियो को, टेलीविज़न, सिनेमा और इंटरनेट, ठीक है। ये सभी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के उदाहरण हैं दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें बात करेंगे रेडियो की, ठीक है। रेडियो देखिए बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था जब रेडियो आया था, और रेडियो का आविष्कार किस व्यक्ति ने किया, अठारह सौ पचानवे में किया था, जी मार्कोनी ने किया था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए भारत में जो पहली रेडियो सेवा शुरू हुई दोस्तों वो जुलाई 1923 ईस्वी में शुरू हुई थी बॉम्बे प्रेसिडेंसी में। इसके बाद देखिए भारत का जो पहला रेलवे स्टेशन, माफ़ कीजिएगा, जो पहला रेडियो स्टेशन बनाया गया वो 23 जुलाई 1927 को बनाया गया बॉम्बो बॉम्बे रेडियो स्टेशन। इसके बाद भारत का दूसरा रेडियो स्टेशन स्थापित हुआ था 25 अगस्त 1927 को कलकत्ता में, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है। भारत का पहला रेडियो स्टेशन 23 जुलाई 1927 बम्बई, भारत का दूसरा रेडियो स्टेशन 25 अगस्त 1927 कोलकाता में, ठीक है। इसके बाद देखिए भारत का जो आज भी वर्तमान में काफ़ी बड़ा नाम है ऑल इंडिया रेडियो, ठीक है। तो ऑल इंडिया रेडियो की शुरुआत आई एस बी एस के नाम से 1930 में हुई थी दोस्तों, ठीक है। आई एस बी एस क्या था देखिए यहाँ पे, तो आई एस बी एस का मतलब था इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, ठीक है। तो इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस के नाम से 1930 में शुरू हुआ और फाइनली 1936 में इसको नाम दिया गया ए आई आर, यानी कि ऑल इंडिया रेडियो, ठीक है। फिर उसके बाद इसी में काफ़ी प्रोग्राम वगैरह शुरू हो गए थे और जनसंचार का एक प्रबल स्रोत बन के उभरा था रेडियो। देखिए आकाशवाणी के द्वारा 24 भाषाओं व एक सौ छियालीस बोलियों में प्रसारण होता है आज की डेट में भी। ये महत्वपूर्ण पॉइंट आपको यहाँ पे मिल रहा है। वर्तमान में भी आकाशवाणी द्वारा 24 भाषाओं व एक सौ छियालीस बोलियों में प्रसारण होता है। और बात करें जो फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन था एफएम, एफएम की शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। एफएम की शुरुआत कब हुई थी, उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। अब देखिए रेडियो से सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जो आता है वो गांधी जी का एक स्टेटमेंट आता है। देखिए रेडियो की जो संप्रेषण शक्ति थी उस समय और रेडियो जितना प्रभावित कर रहा था दुनिया को, उसको देखते हुए गांधी जी ने बोला था, रेडियो को एक अद्भुत शक्ति, ठीक है, ध्यान रखेंगे, गांधी जी ने रेडियो को एक अद्भुत शक्ति कहा था। और उन्नीस सौ सत्तावन में ही ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी किया गया, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। देखिए ऑल इंडिया रेडियो की शुरुआत कब होती है? 1930 में होती है। किस नाम से होती है? आईएसबीएस नाम से होती है। 36 में उसे ऑल इंडिया रेडियो कर दिया जाता है और इसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी कहा जाने लगा। और इसमें महत्वपूर्ण सुझाव था किसका? हमारे जो ज्ञानपीठ अवार्ड विजेता है राज्य के प्रमुख साहित्यकार सुमित्रानंदन पंत जी, उन्होंने ही सुझाव दिया था कि इनका ना, इसका नाम आकाशवाणी किया जाए, क्योंकि उन्होंने स्वयं ऑल इंडिया रेडियो में काम किया था ना, तो उन्होंने उस इस नाम में उनकी एक अहम भूमिका थी, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है ना, क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि जनसंचार के माध्यम रेडियो को किस व्यक्ति ने एक अद्भुत शक्ति कहा था, तो गांधी जी ने कहा था, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, देखिए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो सेकंड सबसे महत्वपूर्ण सोर्स है वो है टेलीविज़न, ठीक है। टेलीविज़न का आविष्कार किया था दोस्तों जे एल बेयर्ड ने, यानी कि जॉन लॉगी बेयर्ड ने 1927 में। और पहली बार दुनिया में बीबीसी के द्वारा 1936 में टीवी की शुरुआत हुई, ठीक है। बीबीसी आप जानते हैं ब्रिटेन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन है, ठीक है, बीबीसी। तो इसके द्वारा सबसे पहले 1936 में टीवी की शुरुआत हुई, ठीक है। और इसके बाद जैसे टीवी की शुरुआत होती है दोस्तों, तो टीवी की शुरुआत ने बहुत बड़ी क्रांति ला दी थी अपने टाइम पे, ठीक है। जैसे पहली बार ओलंपिक खेलों का प्रसारण भी हुआ था, सीधा प्रसारण, लाइव टेलीकास्ट ने और ज़्यादा यहाँ पे संचार माध्यम को सशक्त किया। और बात करी जाए भारत की, तो भारत में जो टीवी की शुरुआत हुई दोस्तों, वो यूनेस्को की एक परियोजना आई थी यहाँ पे, शैक्षिक परियोजना, कि यहाँ पे कुछ शिक्षा का प्रचार प्रसार किया जाए टीवी के माध्यम से भारत में, तो यूनेस्को ने शुरू किया था, या यूनेस्को की शैक्षिक परियोजना के तहत था ये पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है। ध्यान रखेंगे, भारत में टीवी की शुरुआत होती है पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में। और भारत में टीवी की विधिवत जो शुरुआत होती है वो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को होती है, ठीक है। ये दोनों पॉइंट को याद रखें आप। भारत में टीवी की शुरुआत तो की यूनेस्को की शैक्षिक परियोजना के द्वारा पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में, लेकिन भारत में जो विधिवत शुरुआत हुई वो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को हुई। इसके बाद देखिए टीवी के क्षेत्र में सबसे महान क्रांति शुरू हुई जब दूरदर्शन आया, ठीक है। तो प्रसार भारती के अंडरटेकिंग किया गया, बाद में जो रेडियो था हमारा आकाशवाणी और साथ ही दूरदर्शन। वर्तमान समय में भी ये स्वायत्त जो संस्था है प्रसार भारती, उसके अंतर्गत काम करते हैं। और दूरदर्शन की शुरुआत हुई थी दोस्तों एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, दूरदर्शन की शुरुआत हुई एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर में। इस पर जो पहला धारावाहिक आया, ठीक है, पहला जो सीरियल आया इस पर वो था हम लोग, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में प्रसारित प्रसारित हुआ। और हम लोग देखिए इसको किसने डायरेक्ट किया है मैं आपको बता चुका हूँ, उत्तराखंड के एक महान साहित्यकार हैं मुरली मनोहर जोशी, ठीक है, ध्यान, मनोहर श्याम जोशी, माफ़ कीजिएगा, ठीक है। हम लोग जो नाटक यहाँ पे डायरेक्ट किया था वो किसने किया था? मनोहर श्याम जोशी, ठीक है, मनोहर श्याम जोशी। इनकी बहुत सी रचनाएं पूछी जा चुकी हैं उत्तराखंड के एग्जामों में, ठीक है। तो उत्तराखंड के महान साहित्यकार में इनके बारे में पूरा डिस्क्रिप्टिव सेशन आप देख लीजिएगा मनोहर श्याम जी जोशी जी के बारे में, ठीक है।
तो हम लोग इन्हीं ने डायरेक्ट किया था, ठीक है दोस्तों। तो ये टेलीविज़न का युग है। अब देखिए यहाँ पे टेलीविज़न में जो न्यूज़ आई दोस्तों, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है, जहाँ से डायरेक्टली आपका क्वेश्चन बना था ये पांचवा पॉइंट एंकर बाइट, जो कि आपके हाईकोर्ट क्लर्क के एग्जाम में बना था, ठीक है। तो टेलीविज़न समाचारों के कुछ चरण होते हैं जिनको जानना जरूरी है दोस्तों। सबसे पहला चरण है देखिए फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़, ठीक है। तो फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़ क्या होता है, कम से कम शब्दों में महज सूचना देना, ठीक है। जो भी ब्रेकिंग न्यूज़ है, जैसे आपने सुना होगा कि अमेरिका ने इराक पे हमला किया है, बम गिराया, तो उस समय की वो एकदम ताज़ा खबर हो जाती है, तो फ्लैश हो जाती है ना न्यूज़ एकदम से। तो कम शब्दों में सिंपली यही तो बोलता है न्यूज़ एंकर की अमेरिका ने ईरान पर हमले करने की योजना बना दी है, पुष्टि हो चुकी है, ठीक है, इस टाइप से बातें होती हैं। तो ये फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़ कहलाती है। इसके बाद होता है देखिए ड्राई एंकर। तो ड्राई एंकर जो टर्म है इसका मतलब क्या है, तो खबरों के दृश्य न मिलने तक एंकर द्वारा मिली जानकारियों के आधार पर दर्शकों तक सूचना पहुंचाना, ठीक है। तो खबरों के दृश्य तो प्राप्त नहीं हुए हैं लेकिन सूचना मिल जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल एक दुर्घटना को हम ले सकते हैं, यहाँ पे कोई वायुयान दुर्घटना हो गया, प्लेन क्रैश हो गया, ठीक है, अभी तक उसका कोई फोटो मीडिया वालों के पास नहीं आया, लेकिन सूचना मिल गई है कि प्लेन क्रैश हो चुका है। तो इस तरह की जो खबरें होती हैं वो कहलाती हैं ड्राई एंकर, ठीक है। दृश्य प्राप्त नहीं होते लेकिन सूचना मिल जाती है। अभी देखिए यहाँ पे द्वारा शब्द को मैंने यहाँ पे यहाँ पे हाईलाइट किया है, क्यों, ठीक है। तो द्वारा देखिए कभी भी न्यूज़ में द्वारा शब्द का यूज़ नहीं होता दोस्तों, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। टीवी न्यूज़ में या रेडियो न्यूज़ हो उसमें द्वारा शब्द कभी यूज़ नहीं होता। जैसे पुलिस द्वारा चोर को पकड़ा गया, ठीक है, तो पुलिस द्वारा चोर को पकड़ा गया शब्द कभी यूज़ नहीं होगा, हमेशा यहाँ पर टर्म यूज़ होगी पुलिस ने चोर को पकड़ा, ठीक है। द्वारा शब्द का कम से कम उपयोग हो जाता है समाचार में। बहुत सी कंडीशन होती है, टर्म्स होती हैं, अगर मैं इतना पूरा यहाँ पे लिखता तो आपका बहुत लंबा टॉपिक हो जाता, ठीक है। मैंने तभी इसलिए सिंपली हाईलाइट किया इसको। तो ड्राई एंकर समझ गए आप। इसके बाद देखिए फ़ोन इन। तो फ़ोन इन टर्म क्या है, तो एंकर द्वारा रिपोर्टर से फ़ोन पर बात कर सूचना दर्शकों तक पहुंचाना, ठीक है। तो डायरेक्टली फ़ोन पे बात करके सूचना को लेना एंकर के द्वारा, ये कहलाता है फ़ोन इन। इसके बाद देखिए नेक्स्ट टर्म है एंकर विजुअल, ठीक है। तो एंकर विजुअल क्या है, तो एंकर विजुअल होता है घटना के दृश्य प्राप्त होने पर दृश्यों के साथ सूचनाएं दर्शकों तक पहुंचाना। जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया ड्राई एंकर, जहाँ पे हमें दृश्य नहीं मिलते, लेकिन एंकर विजुअल में क्या होता है, जो घटना हुई है जैसे प्लेन क्रैश हो गया तो उसकी हमें विजुअल मिल गए, फोटो भी मिल गए जहाँ पे क्रैश हुआ है, मलबा भी मिल गया, उसके साथ साथ एंकर उसके संबंधित न्यूज़ बता रहा है, ये कहलाता है एंकर विजुअल, ठीक है। इसके बाद आता है देखिए एंकर बाइट, जो कि पूछा गया था एग्जाम में। तो एंकर बाइट क्या होता है, एंकर द्वारा किसी समाचार की पुष्टि हेतु वीडियो या कथन दिखाकर खबर की प्रामाणिकता देना, ठीक है। तो एंकर क्या करता है, इसमें कोई भी जो समाचार होता है उस समाचार की वीडियो भी दिखाता है या कथन भी दिखाता है और उस खबर की पूरी पुष्टि करता है या प्रामाणिकता देता है, ये कहलाता है एंकर बाइट। इसके बाद देखिए लाइव, खबर का घटना स्थल से सीधा प्रसारण, ठीक है। बहुत बार देखा होगा आपने जो हमारे रिपोर्टर होते हैं बड़े बड़े इवेंट में लाइव होते हैं, जैसे कहीं पे प्रधानमंत्री जी की रैली हो जाती है या इसके साथ साथ कोई अन्य महत्वपूर्ण इवेंट होते हैं, जैसे आपने देखा होगा जो हमारे मैचेज वगैरह होते हैं तो वहाँ पे भी लाइव जाते हैं ना रिपोर्टर, तो लाइव रिपोर्टर से जुड़ना एंकर का ही कहलाता है लाइव, ठीक है, यानी कि सीधा प्रसारण।
इसके बाद लास्ट टर्म है इसमें एंकर पैकेज। तो एंकर पैकेज क्या होता है? तो एंकर पैकेज होता है संबंधित घटना दृश्य इससे जुड़े लोगों की बाइट ग्राफिक के जरिए दर्शकों तक पहुंचाना, ठीक है। कहने का मतलब अगर कोई घटना है, कोई न्यूज़ है, ठीक है, तो इस न्यूज़ के दृश्य और इससे जुड़े लोगों की बाइट, जो इससे जुड़े हुए लोग हैं उनकी बाइट ग्राफिक के जरिए दर्शकों तक पहुंचाना। ग्राफिक मतलब जो कंप्यूटर में देखा होगा ना आपने, कार्टून मोड होते हैं, ग्राफिक्स की मदद से बनाए जाते हैं। आपने देखा होगा कभी-कभी कुछ ऐसी घटनाएं होती हैं जो हम आ, केवल यहाँ पे इमेजिन इमेजिनेशन कर सकते हैं माइंड में और उसी के आधार पर ग्राफिक्स तैयार करते हैं कंप्यूटर में। तो घटना का एक क्या कर देते हैं हम, नाट्य रूपांतरण कर देते हैं, तो इसको कहा जाता है एंकर पैकेज, ठीक है दोस्तों। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण टर्म। इसके बाद देखिए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का अन्य उदाहरण है सिनेमा, ठीक है। तो सिनेमा की बात की जाए तो सिनेमा का आविष्कारक माना जाता है थॉमस एल्वा एडिसन को अठारह सौ तिरासी, ठीक है। मिनी मिनी स्कोप का इन्होंने यहाँ पे आविष्कार किया था, ठीक है। और विश्व की जो पहली फिल्म थी दोस्तों वो थी the arrival of train. The arrival of train ये पहली मूवी थी दुनिया की जो कि फ्रांस में बनी थी। इसके बाद बात करें भारत की, तो भारत की पहली फिल्म बनी थी दोस्तों राजा हरिश्चंद्र 1913 में, ठीक है। और भारत की पहली बोलती फिल्म बनी थी आलम आरा जो कि 1931 में बनी थी, ठीक है। देखिए ये मूक फिल्म थी, इसमें केवल इसमें केवल विजुअल थे, साउंड नहीं था इसमें। लेकिन आलम आरा पहली बोलती हुई फिल्म थी जिसमें साउंड वगैरह सब था, जैसे आज नॉर्मल मूवी है वैसी थी, लेकिन ब्लैक एंड वाइट होगी उस समय, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट हो गए। तो देखिए जो भारत की पहली मूक फिल्म थी राजा हरिश्चंद्र, इसके निर्देशक थे उस समय दादा साहब फाल्के, ठीक है, जिनके नाम पे आज सिनेमा का सबसे बड़ा अवार्ड दिया जाता है या सिने, हिंदी सिनेमा में कंट्रीब्यूशन के लिए दादा साहब फाल्के अवार्ड, जो कि अभी 2019 का रिसेंटली किसे मिला है, अमिताभ बच्चन को, ठीक है। और दादा साहब फाल्के ने ही राजा हरिश्चंद्र मूवी डायरेक्ट की थी, भारत की जो पहली मूवी थी, इसीलिए दादा साहब फाल्के को भारतीय सिनेमा का पितामह कहा जाता है, ठीक है। एक पॉइंट महत्वपूर्ण है, भारतीय सिनेमा का पितामह किसे कहा जाता है, तो दादा साहब फाल्के। अब बात करें फिल्म, देखिए सिनेमा की बात हो रही तो फिल्म से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट याद रखने होंगे आपको। किसी भी फिल्म की कहानी के तीन चरण होते हैं दोस्तों, ठीक है। हमेशा फिल्म की कहानी को तीन चरणों में पूर्ण किया जाता है। पहला होता है कहानी या कथा, दूसरा होता है पटकथा या स्क्रीन प्ले, और तीसरा होता है डायलॉग संवाद, ठीक है। तो ये तीन महत्वपूर्ण चरण हैं किसी भी मूवी के। अब इसके बाद आता है दोस्तों देखिए सबसे महत्वपूर्ण जो आधुनिक जनसंचार के माध्यम में सबसे टॉप में है सोशल मीडिया, यानी कि सामाजिक माध्यम, ठीक है। देखिए इंटरनेट को हम दोनों जगह पे रख सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी और सोशल मीडिया में भी, क्योंकि सोशल मीडिया का जितना भी आज काम होता है वो पूरा इंटरनेट पे होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इंटरनेट देखिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण टर्म है। इंटरनेट का मतलब है, ठीक है, सूचनाओं का जाल होता है, ये सिंपली मैं बोलूँ। इंटरनेट का विकास हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में डीओडी के द्वारा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। डीओडी ये एक डिफेंस यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन था यूएसए का, इसने इसको विकसित किया था इंटरनेट को रक्षा पर्पस से, बाद में ये फैलते गया। और उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण क्रांति आई इंटरनेट की दुनिया में 1989 में, ठीक है। क्यों आई 1989 में? क्योंकि उन्नीस में इंग्लैंड निवासी टिम बर्नर्स ली ने इंटरनेट पर संचार को सरल बनाने के लिए ब्राउज़रों, पेजेस और लिंक का उपयोग करके एक महत्वपूर्ण खोज की थी डब्ल्यू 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 की, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब। इसके बाद तो इंटरनेट से पूरी दुनिया जुड़ने लगी और इंटरनेट की दुनिया में एक क्रांति आ गई, ठीक है। तो 1989 में खोज हुई थी डब्ल्यू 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 की। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में, 1998 में जैसे ही गूगल कंपनी स्थापित होती है, ठीक है, तो गूगल कंपनी के बाद तो इंटरनेट की दुनिया में और भी ज़्यादा क्रांति आ गई दोस्तों। तो बहुत महत्वपूर्ण माध्यम है आज की डेट में, सोशल मीडिया का एक बोल सकते हैं महत्वपूर्ण तत्व है इंटरनेट, क्योंकि इंटरनेट के बिना सोशल मीडिया उतनी प्रभावी नहीं हो पाती, ठीक है। तो अब देखते हैं इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट। तो तीसरा टर्म मिल गया ना आपको, जनसंचार के आधुनिक माध्यम का तीसरा टर्म है सोशल मीडिया, ठीक है। मतलब तीसरा प्रकार है सोशल मीडिया। पहला प्रकार मैंने आपको बताया प्रिंट मीडिया, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और तीसरा सोशल मीडिया। तो सोशल मीडिया में देखिए कंप्यूटर व टेलीफोन दोनों के माध्यम से एक साथ विचारों का आदान प्रदान इंटरनेट माध्यम है, ठीक है। तो कंप्यूटर और टेलीफोन के माध्यम से अगर हम विचारों का आदान प्रदान करते हैं, विचारों का आदान प्रदान ही तो जनसंचार है ना, जन जन भाव फैल रहा है उससे, ठीक है। तो इंटरनेट इसका माध्यम है दोस्तों। इंटरनेट सूचना तकनीक की सबसे आधुनिक प्रणाली है, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, क्वेश्चन बन सकता है। सूचना टेक्नोलॉजी की सबसे आधुनिक प्रणाली किसे माना जाता है? तो ये इंटरनेट को माना जाता है। इंटरनेट पर खबरों का आदान प्रदान व अखबारों का प्रकाशन करना इंटरनेट पत्रकारिता है। तो आज की डेट में देखा होगा दोस्तों आपने, इंटरनेट पत्रकारिता बहुत ज़्यादा सशक्त हो गई है। जहां हम प्रिंट मीडिया में विभिन्न न्यूज़पेपरों को देखते हैं, वहीं उन्हीं न्यूज़पेपरों के हम ई पेपर इंटरनेट पे हमेशा अवेलेबल देखते हैं। तो कहीं ना कहीं इंटरनेट पत्रकारिता बहुत ज़्यादा फल फूल रही है और बहुत बड़ा एक यहाँ पे क्षेत्र है। अब बात करें इंटरनेट पत्रकारिता, तो इसको तीन चरणों में बांटा गया है, ठीक है। तो इंटरनेट पत्रकारिता का जो पहला चरण है दोस्तों वो उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ बयानवे तक का माना जाता है। दूसरा चरण माना जाता है उन्नीस सौ तिरानवे से दो हज़ार एक तक का, और तीसरा चरण दो हज़ार दो से लेकर अब तक का, ठीक है। अगर भारत की बात करी जाए तो भारत में अभी केवल दूसरा चरण चल रहा है, क्योंकि भारत में देखिए जो पहला चरण माना जाता है वो उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर दो हज़ार एक तक माना जाता है पहला चरण, ठीक है। और दूसरा चरण दो हज़ार दो से लेकर अब तक का, ठीक है। क्योंकि उससे पूर्व भारत में जो आधुनिक सुविधाएं थी, भारत बहुत ज़्यादा इन सुविधाओं में पिछड़ा हुआ था, आप जैसा आपको पता है, ठीक है। इस वजह से भारत में आज इंटरनेट पत्रकारिता का दूसरा दौर चल रहा है। बात की जाए हिंदी में नेट पत्रकारिता की, तो इसकी शुरुआत हुई वेब दुनिया के साथ, ठीक है। यानी कि ध्यान रखेंगे, हिंदी में जो नेट पत्रकारिता हुई या हिंदी में सिंपली जो हिंदी पत्रकारिता से संबंधित पहली यहाँ पे एप्लीकेशन बनी या वेबसाइट बनी, वो वेब दुनिया थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। भारत में इंटरनेट पत्रकारिता का दूसरा दौर संचालित है, मैं बता चुका हूँ आपको।
अगला पॉइंट है देखिए, प्रभा साक्षी हिंदी का एकमात्र प्रिंट ना होने वाला ई पेपर है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है आपका दोस्तों, ठीक है। तो देखिए जो प्रभा साक्षी समाचार पत्र आता है या अखबार आता है वो केवल ई पेपर है, ठीक है। बाकी तो आपने देखा होगा जैसे हिंदुस्तान है, अमर उजाला है, दैनिक जागरण है दोस्तों, इनका ऑफलाइन पेपर भी आता है और ई पेपर भी आता है। लेकिन प्रभा साक्षी नामक जो पत्र है दोस्तों ये केवल ई पेपर आता है, इसका कोई भी प्रिंट पेपर नहीं आता है, ठीक है। तो ये एकमात्र ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण है, हिंदी में प्रकाशित होने वाला, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब बात करें देखिए सोशल मीडिया के कौन कौन से आजकल उदाहरण हैं जो महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। तो सामाजिक माध्यम की मैं बात करूँ तो इंटरनेट पर विकसित विविध एप्लीकेशन को ही सामाजिक माध्यम में रखा जाता है। तो सोशल मीडिया के जो एग्जाम्पल है आज की डेट में, वो जो सोशल मीडिया के ऐप्स हैं वही रखे जाते हैं, ठीक है। जैसे फेसबुक हो गया दोस्तों, व्हाट्सअप हो गया, टेलीग्राम हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर हो गया, ब्लॉगर हो गया, स्काइपी हो गया, ऑर्कुट हो गया, याहू मैसेंजर जो बंद हो गया, ठीक है। ये सभी मतलब ईमेल हो गया, जीमेल हो गया, सभी ये क्या है, सामाजिक माध्यम है, सोशल मीडिया के स्रोत हैं, सोशल मीडिया के एप्लीकेशंस हैं, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा आज सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है वो है फेसबुक, ठीक है। तो फेसबुक की शुरुआत हुई थी दोस्तों 2004 में, द फेसबुक नाम से इसकी शुरुआत की थी मार्क जुकरबर्ग ने, ठीक है। 2004 में शुरू हुआ, लेकिन उसके बाद देखिए 2005 में इसको केवल फेसबुक के नाम से जाना गया, फिर उसके बाद द हटा दिया था मार्क जुकरबर्ग जुकरबर्ग ने, ठीक है। ध्यान रखेंगे ये महत्वपूर्ण टर्म है, यानी कि फेसबुक बना था 2004 में द फेसबुक नाम से, और 2005 में इसको केवल फेसबुक के नाम से जाने जाने लगा। और वर्तमान समय की मैं बात करूँ तो सबसे बड़ी सोशल नेटवर्किंग साइट है फेसबुक, ठीक है। बात की जाए ट्विटर की, तो ट्विटर भी आपको पता है यहाँ पे केवल आपको लिमिटेशन में ट्वीट करना होता है, और ट्विटर की शुरुआत हुई थी 2006 में, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं देखिए डायरी और ब्लॉग में क्या अंतर होता है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, इंटरव्यूज़ में भी ये क्वेश्चन पूछा गया। अगर इवन आप UKSSSC का कोई इंटरव्यू वॉच करेंगे वहाँ पे भी ये पूछा गया क्वेश्चन, एक डायरी और ब्लॉग में क्या अंतर होता है। डायरी देखिए एक फिजिकल आपकी रचना है जहाँ पे आप फिजिकली लिख कर रचना कर सकते हैं, जबकि ब्लॉग्स एक प्रकार की इंटरनेट डायरी होती है दोस्तों, जिस पर विचारों को लिखकर लोगों के पास पहुँचाना है, जिसके एग्जाम्पल हैं ब्लॉगर डॉट कॉम हो गया। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं वर्डप्रेस पे आप लिख सकते हैं ब्लॉग्स वगैरह, ब्लॉग्स की बहुत सी साइटें हैं, ठीक है। तो सिंपली ब्लॉग और डायरी में क्या अंतर होता है, डायरी जो है एक हमारे हमारे जो लिखते हैं हम उसका संग्रह है, लेकिन वो फिजिकल रूप में है, जबकि ब्लॉग क्या होता है एक हमारा डिजिटल रूप में है, ठीक है, एक इंटरनेट डायरी है। अब बात करते हैं जो सोशल नेटवर्किंग जो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, इनके कुछ स्थापना वर्ष दिए मैंने, जैसे फेसबुक 2004 में बना था, व्हाट्सअप जो हुआ था 2009 में बना था, टेलीग्राम 2013 में, इंस्टाग्राम 2010 में, ट्विटर की शुरुआत हुई थी 2006 में, ब्लॉगर डॉट कॉम उन्नीस सौ निन्यानवे में बना था, बाद में इसको गूगल ने खरीद दिया था भाई, ठीक है, ध्यान रखेंगे गूगल ने इसका अधिग्रहण कर लिया था, लेकिन ब्लॉगर पहले अपनी एक इंडिविजुअल कंपनी थी उन्नीस सौ निन्यानवे में, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बाद में करता गूगल ने इसको, ठीक है। इसके साथ साथ बहुत सी सामाजिक आज प्लेटफॉर्म है दोस्तों, सोशल प्लेटफॉर्म है, जो सोशल मीडिया जहाँ पे बहुत सशक्त है, ठीक है। तो यानी कि अगर क्वेश्चन बनता है कि आधुनिक जनसंचार में सबसे जो सशक्त माध्यम है संचार का वो कौन सा है, तो ये सोशल मीडिया होगा दोस्तों, ठीक है। इसके साथ साथ डिजिटल जो मीडिया है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। लेकिन देखा जाए तो आज की डेट में आपने देखा होगा कि टीवी की जो संख्या है वो भी कम हो रही है। अब लोग उतने इंटरेस्टेड नहीं हैं अब टेलीविज़न में, क्योंकि जितने भी टेलीविज़न के जो प्रोग्राम्स हैं उनको आप लाइव ऑन द एयर देख सकते हैं इंटरनेट के माध्यम से अपने स्मार्टफोन में, क्योंकि वहाँ पे आपको सभी महत्वपूर्ण जो चैनल्स वगैरह के लिंक हैं, एप्लीकेशन है, वो प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो सोशल मीडिया आज की डेट में सबसे सशक्त माध्यम है जनसंचार का। ठीक है दोस्तों, तो ये थे दोस्तों आज जनसंचार के आधुनिक माध्यम। मैंने सरल भाषा में आपको समझाने की यहाँ पे पूरी कोशिश की। इसके बाद एक और टॉपिक इस पे मैं लेकर आऊँगा जो कुछ फीचर लेखन वगैरह से जुड़े होते हैं, पत्रकारिता, जो जितना भी UKSSSC का सिलेबस है, जो चैप्टर रह गए हैं उनको मैं यहाँ पे कंबाइन करके लेके आऊँगा। ठीक है, तब तक आप अच्छे से अपनी स्टडी करें। So thank you for watching guys, please do like and share. अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।